नमस्कार। दिनांक 14 मार्च 2024 से सूर्यदेव मीन राशि स्थान में परिवर्तन कर जाएंगे, यानी अपने संक्रांति क्रम के साथ में परिवर्तन लेकर आने वाले रहेंगे। कुंभ राशि स्थान जो कि शनिदेव का मूल त्रिकोण राशि स्थान है, वहां सूर्य एवं शनिदेव की युति संगत स्थितियां बनी हुई थी। पिता पुत्र परंतु आदर्श शत्रुग्रह स्थितियां साथ में चल रही थी। अब ये अंतराल वहां से बाहर निकल रहा है। तो मेष राशि के महानुभावों से लेकर मीन राशि के महानुभावों तक जो ये परिवर्तन सामने होगा, आत्मा के कारकाधिपति सूर्यदेव की स्थितियां जब बृहस्पति राशि स्थान में एक महीने के साथ में रहने वाली होंगी और 7-8 अप्रैल से जब उच्चाभिलाषी स्थितियों की तरफ आ चुकी होगी, तो ये पूरा ही प्रवाह क्रम कौन से संकेत देता है और किस तरफ जीवन यात्रा बढ़ रही है, इसका समग्र चर्चा ब्यौरा हम आपके समक्ष यहाँ रखने का प्रयत्न कर रहे हैं। शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। आप पाएंगे कि द्वादश भावस्थ स्थितियों के साथ में अब सूर्यदेव चलायमान रहेंगे। अनिद्रा से संबंधित स्थितियां सामने आ सकती है। कामकाजी जीवन में फ्रस्ट्रेशन से बचिएगा और फ्रस्ट्रेशन जब पीक पर पहुंचती है तो व्यक्ति इनडिसाइसिव होने लगता है और कहीं न कहीं गलत निर्णय की तरफ बाध्य होता है। उसे संभलना आवश्यक। इस महीने के मध्य सिरे के साथ में, यानी कि लगभग 30 मार्च 31 मार्च के आसपास, क्योंकि संक्रांति क्रम को महीना माना जाए तो मध्याह्न वही निकल कर आता है। यहाँ बोन्स और जॉइंट्स की स्टिफनेस आपको डिस्टर्बेंसेस देने वाली हो सकती है, संभलें। शत्रुपक्ष हावी नहीं है, वैचारिक उद्विग्नता से संभलिएगा। कोई भी चेंज की तरफ जा रहे हैं, ल्यूक्रेटिव अप्रोच से दूर हटकर अपनी जर्नी को एस्टेब्लिश करने की पूरी पूरी रिक्वायरमेंट आपके लिए रहेगी। वैसे भी पंचम भाव के अधिपति द्वादश भाव में है, इसलिए एजुकेशन में डिस्ट्रैक्शंस निकल कर आ सकते हैं, संभलने का प्रयत्न करें। आध्यात्मिक धारा उस स्तर पर मौजूद नहीं है। हम चर्चा को बढ़ाते हैं वृषभ राशि की ओर। यहाँ आप पाएंगे कि एकादश भावस्थ स्थितियों के साथ में जो गतिशीलता रहेगी सूर्यदेव की, वो पंचम भाव को देखने वाली होगी। संतान पक्ष के साथ वैचारिक मतभेद से बचें। हालांकि सर्वांगीण लाभ में वृद्धि है और जहां आप उन्नति अपने कार्यक्षेत्र के साथ में चाहते हैं उसका पूरा ही प्रवाह क्रम आपके समक्ष स्थापित रहने वाला रहेगा। किसी भी तरीके की मित्रवत स्थिति को आप नएपन के साथ में आगे बढ़ाना चाहते हैं तो वहाँ पर भी आपके लिए गहन स्थितियाँ मौजूद रहेंगी। सकारात्मकता है। इस महीने कोई डिसाइसिव मीटिंग है, किसी मेजर ट्रैवल की तरफ जाना है, उन सारे ही प्रोस्पेक्ट्स में पॉजिटिविटी। रियल एस्टेट संबंधी कामकाज में संभल कर चलें। वहीं नेत्र संबंधी विकार परेशान कर सकते हैं। स्ट्रेसफुल अप्रोच जहां पर भी आंखों के साथ में निकल कर आती है और आंखें संकेत देती है कि अब कुछ समय के लिए विराम और विश्राम की आवश्यकता है, तो वहाँ पर भी खुद को आप स्पष्ट रूपेण आगे बढ़ाइएगा। आध्यात्मिक धारा धीरे धीरे उन्नति के प्रदायक क्रम की ओर बढ़ने वाली रहेगी। तो वहीं मिथुन राशि, आपके लिए इस समय विशेष में भागदौड़ बहुत अधिक बढ़ी हुई है, परंतु इसी भागदौड़ के साथ में संक्रांति क्रम में एक महीने के लिए आप कुछ अच्छे परिणाम भी अपने व्यापारिक जीवन में देख सकते हैं। सोलर संबंधी कामकाज हो, इलेक्ट्रॉनिक फील्ड संबंधी कार्य क्षेत्र हो, बेहतरी है। मानसिक सुख संघर्ष की स्थितियों के बाद में निकल कर आता हुआ प्रतिध्वनित होता है और वहीं आर्थिक सुधारों की प्रक्रिया के साथ में इकतीस मार्च से चौदह अप्रैल तक का समय बेहद शानदार अवस्थित स्थितियों में कहा जाएगा। बोन्स और जॉइंट्स को रिलेट करती हुई स्टिफनेस से जितना आप संभल कर चलेंगे उतनी आपके लिए बेहतरी। आध्यात्मिक स्तर पर उस स्तर की प्रगति नहीं है जैसा आप चाहते हैं, परंतु माता के स्वास्थ्य को लेकर बनी हुई चिंताएं अब धीरे धीरे कम होने की तरफ है। जॉब में जिस कंफर्ट की एक्सपेक्टेशन में आप थे वो भले ही नहीं आए, परंतु स्वतः सुधार की प्रक्रियाओं के साथ में आप गतिमान रहेंगे। वहीं कर्क राशि, डैया का अंतराल आपको चल रहा है। सूर्यदेव अब नवम भावस्थ प्रवेश कर जाएंगे और अष्टम भाव में शनिदेव की स्थिति रहेंगी। मन के भीतर जब आध्यात्मिक धारा तीव्रगामी होती है तो व्यक्ति के संतुष्टि के प्रखर प्रतिमान निकल कर आते हैं। जो संघर्ष किए उसका अनुभव साथ में है, उसका कोई भी रिग्रेट का बेस साथ में नहीं है। ये ताकत आप अपने साथ रखने वाले होंगे। वहीं दूसरी ओर स्पष्टता है कि यात्राओं से संबंधित कामकाज में बेहतरी है। आप किसी भी चेंज को अपने साथ में डिसाइसिव फोल्ड में लेकर चलना चाहते हैं तब भी स्पष्टतम स्तर के ऊपर ये समय सहयोग दे रहा है। आप प्रोफेशनल लाइफ में, बिजनेस के प्रोस्पेक्ट में जिस भी चेंज को इवॉल्व करते हैं, जर्नी एक अलग फ्रेम के साथ में एस्टेब्लिश रहेगी। यहाँ जो भी महानुभाव लंबे समय से किसी कार्य में अटकाव महसूस कर रहे थे, दुविधाएं महसूस कर रहे थे, उनके लिए भी अब सहूलियत सामने है, परंतु संघर्षों से और मन के भीतर आ रहे नैराश्य से लड़ने की ज़रूरत पूर्णतया है। सूर्य प्रधान सिंह राशि के महानुभावों के लिए जो अष्टम भावस्थ स्थितियों के साथ में सूर्यदेव चलायमान रहेंगे, कार्यों के साथ में विघ्न बाधाएं और जो परेशानियां निकल कर आती है उससे अभी भी पार पाने में सक्षम हद के ऊपर संघर्ष करने की जरूरत है। कम्युनिकेशन में रिएक्टिव प्रोसेस से पूर्णतया दूर रहकर चलें। पारिवारिक जनों के साथ में जिस नई उम्मीद को आप अपने साथ में लेकर चलना चाहते हैं उसमें भी पूरे पूरे सरोकार आपके लिए सकारात्मक पक्ष को स्थापित करते हैं। यहाँ पर कोई कमिटमेंट आप कर रहे हैं उसके अंतिम सिरे के निभाव तक रहने की ज़रूरत रहेगी। कोई कमिटमेंट कर दिया एक्साइटमेंट में, अब मालूम ही नहीं है कि कहाँ चल रही है यात्रा और क्या स्पष्टता है, वो एक विज़न अपने साथ में आप एस्टेब्लिश ज़रूर कीजिएगा। इस अंतराल में नेत्र संबंधी विकार परेशान कर सकते हैं। विदेश संबंधी कार्यों में आ रही बाधाओं को पार पाने में आपको काफ़ी हद तक संघर्ष करना पड़ेगा। चुनौतियां सामने है और वहां से पार पाने की सक्षम हदें ढूंढने का प्रयत्न बहुत अधिक है। कन्या राशि के महानुभावों के लिए यहाँ पर गृहस्थ पक्ष के साथ में कहीं ना कहीं दुविधाएं निकल कर आ सकती है, संभलें।
निर्णायक मौकों पर आत्मविश्वास में वृद्धि है। स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज में जल्दबाजी में लिए गए निर्णय इतने उत्तम नहीं कहे जाएंगे, ये भी स्पष्टता रखिएगा। परंतु जहां किसी इंटरव्यू की तरफ है, कोई मेल मुलाकात महत्वपूर्ण तौर पर होनी है, भले ही पारिवारिक यात्रा में चाहे कामकाजी स्तर पर, आपकी जो क्षमता है, आपका जो अदम्य साहस का आधार है, वो देखते ही बनता है। इसी समय के अंतराल में जो व्यापारिक साझेदारी होती है उसमें छोटे-छोटे स्तर के ऊपर गफलतें निकल कर आ सकती है। गलत फहमियां जब व्यक्ति के साथ होती है तो व्यक्ति मित्रता को दाव पर लगा देता है, साझेदारियों को पूरे तरीके से निरस्त कर देता है। उससे आप खुद को ज़रूर संभालें। इसी प्रक्रिया में याद रखिएगा कि रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज में डिसाइसिव मेथोडोलॉजी आपके सामने रहेगी। 14 मार्च से लेकर 31 मार्च 2024 के अंतराल तक बेहतरी आपके समक्ष है। वहीं तुला राशि, सर्वप्रथम जो बोन्स और जॉइंट्स की स्टिफनेस होती है और उसके साथ में निकल कर आने वाले रोग होते हैं, उनसे आप ख्याल रखें स्वयं का। विदेश संबंधी कार्यों के साथ में वृद्धि है, शत्रुपक्ष हावी नहीं है। जिन लोगों के साथ में फाइनेंशियल बर्डन लंबे समय से बने हुए थे, अब वो सॉल्यूशन ओरिएंटेड वेज बना रहे हैं। कुछ कार्य ऐसे निकल कर आ रहे हैं जिसकी चर्चा हो रही थी परंतु पूर्णता की तरफ नहीं थे। वहां से जो मन को संबल मिलेगा वो इस यात्रा की प्रधानता को और बेहतर करता चला जाएगा। इस तीव्रगामी ताकत के साथ में जीवन को बढ़ाते चले जाना आपके लिए व्यवस्थित क्रम है। आर्टिस्टिक फील्ड के साथ में भी डेवलपमेंट के मेजर्स को आप कंटिन्यूअस नोट के ऊपर देखने वाले होंगे। कोई भी रुकावट एवं बाधा यहाँ शुमार नहीं होती। जो भी महानुभाव कुछ कार्यों में अटकाव महसूस कर रहे थे उनके लिए भी अब रास्ते स्पष्ट तौर पर सक्षम हमें निर्मित कर रहे हैं। बढ़ते हैं वृश्चिक राशि की ओर। प्रथमतया इस अंतराल में स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज में अटमोस्ट पॉजिटिविटी को आप अपने साथ देखने वाले होंगे। लाभ के सिरों में वृद्धि है। हायर एजुकेशन को रिलेट करते हुए डिसीजंस में पॉजिटिविटी है। घर परिवार को किसी भी कार्य के साथ में कन्विंस करना है, उस लिहाजा भी आप यहाँ अपनी अदम्य क्षमताओं का परिचय देते हुए बढ़ेंगे। लाभ हो या फिर कर्म के साथ में जुड़े हुए निस्वार्थ भाव हो, दोनों में जब व्यक्ति का नाम बढ़ता है तो कार्य और निकल कर आते हैं। उसकी ख्याति की अनुगूंज लगातार बढ़ने वाली होती है। वो एक क्षमता आप अपने साथ में प्रतिध्वनित करते चले जाएंगे। जो भी महानुभाव रिसर्च संबंधी कामकाज में है या किसी ऐसे कार्य में है जहां बहुत कम लोग जुटे होते हैं, भले ही एडवांस टेक्नोलॉजी का कोई भी बेस हो, आपके रिफ्लेक्शंस और आपकी पॉजिटिविटी देखते ही बनती है। बस संतान पक्ष की ओर से कुछ चिंताएं जो परेशान कर रही हैं उनसे संभल कर चलने का योग्य प्रभाव आप अपने साथ में ज़रूर रखिएगा।
बढ़ना होता है धनुराशि की ओर। सर्वप्रथम हृदय संबंधी रोगों से सावधानी बरतें। एंग्जाइटी ड्रिवन अप्रोच व्यक्ति की जो पॉजिटिव ड्राइविंग फोर्स है उसको खत्म कर देती है, उसे संभलें। कमीशन संबंधी कामकाज में बेटरमेंट है। इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर आपके साथ में बनी हुई है। माता पिता के साथ में संवाद कौशल बड़ी ही गहराई से आप बनाकर रखने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। निवेदन है आपसे कि खान पान में रुचि ठीक है, परंतु इतनी अधिक रुचि नहीं बढ़ जाए कि वो अपच से संबंधित समस्याओं को लेकर आए और हम लगातार वहीं पर खुद के फैसिनेशन को रखने वाले हों। ये समय कर्मशीलता की मांग कर रहा है। माता के स्वास्थ्य को लेकर ध्यान रखते हुए ये भी देखें कि कामकाज को किस तरह से संभालना है। वाहन संबंधी कोई भी लग्जरी के फ्रेम को बढ़ाना है, so try to squeeze that frame. खुद को जितना हम स्क्वीज करके चलेंगे, लग्जरी का कोई भी और छोर नहीं है, बढ़ाते चले जाइए और व्यक्ति खुद को वहाँ से जितना चाहे उलझा सकता है। ऐसी अवस्थाओं से थोड़ा सा संभलें। हमारी यात्रा बढ़ती है मकर राशि की ओर। पराक्रम भावस्थ रहेंगे यहाँ पर स्वयं सूर्यदेव, जो महानुभाव लंबे समय से नौकरी पेशा जीवन में पुनः सक्रिय होना चाह रहे थे, सूर्यदेव के संक्रांति का ये गोचर आपके लिए स्पष्टतम स्तर के ऊपर भाग्य का संकेत लेकर आता है, जिसके साथ में पुनः खुद को आप एक रिज्यूम करने वाले अप्रोच में लेकर आ सकते हैं। भाइयों तथा मित्रों का सहयोग बना रहेगा, आप भी उनको उसी तरह के सहयोग के साथ में लेकर चलने वाले होंगे। इस अंतराल के साथ में चलते हुए कहीं पर भी छोटी-छोटी बातों में घबराहट की ज़रूरत नहीं है। आपका व्यक्तिगत पुरुषार्थ प्रखर तेज निरंतर आपको अग्रगामी कर रहा है, जहाँ से कोई और रुकावट तथा बाधा साथ में नहीं। आईटी फील्ड के साथ जुड़े हुए महानुभाव जिस बड़े परिवर्तन की ओर खुद को लेकर जाना चाहते हैं, बेहतर से बेहतर स्थितियां आपके साथ में यहाँ पर चलती चली जा रही है। रुकावटों से मुक्त होकर आप अपनी यात्रा को तय करने वाले रहेंगे। इसी अंतराल के क्रम में निवेदन है आपसे कि स्वास्थ्य में मस्क्यूलर पेन से संबंधित समस्याओं से सावधानी बरतें। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, जहां से सूर्यदेव का गोचर अभी निकला ही है, आपके लिए द्वितीय भावस्थ सूर्यदेव की स्थितियां हैं। वाणी स्पष्टता के साथ में चल रही है, परंतु कटुता एवं कठोरता के मानक साथ में लेकर चलने वाली नहीं हो, बचिएगा। एनालिसिस संबंधी कामकाज में अटमोस्ट पॉजिटिविटी आपके साथ में ड्राइव करने वाली रहेगी। यहाँ पर जो भी महानुभाव किसी बड़े कार्य को अपने हाथ में लेना चाहते हैं, ऊर्जा के प्रतिबिंब के रूप में आप चलायमान होंगे। ये ही वो अंतराल है जो आपके साथ में छोटी-छोटी बाधाओं को मुक्त करके निरंतर अग्रगामी होने वाला रहेगा। और यहाँ पर आप माइग्रेन से संबंधित समस्याओं से संभल कर चलने का पूरा पूरा प्रयत्न करते चले जाइएगा। निवेदन करना चाहेंगे आपसे कि आज का दिवस विशेष आपको एक नई ठौर एवं प्रवास की तरफ लेकर चल रहा है। जो कार्यों के बारे में आपने सोचा नहीं था, साढ़े साती के मध्य प्रवास क्रम में वो कार्य सामने आ रहे हैं। अब क्षमताएं हमारी है, अब मेहनत हमारी है और कुव्वत हमारी है कि हम किस ओर बढ़ना चाहते हैं।
उसी सिरे के साथ में आपका अग्रगामी होना बेहतर। मीन राशि के महानुभावों के लिए ये समय अत्यंत प्रभावी। आप अपने भीतर के ओज को, तेज को लगातार बढ़ाने वाले होंगे। साढ़े साथी के प्रथम प्रवास क्रम में भी संघर्षों की प्रतिध्वनि आपको बेहतरी देती चली जा रही है। गृहस्थ पक्ष के साथ में सहयोग पूर्णतया आपके साथ में बना रहने वाला रहेगा। जो भी महानुभाव स्वयं को किसी भी नए कार्य के साथ में जोड़कर आगे बढ़ना चाहते हैं, उनकी तीव्रगामिता भी देखते ही बनती है। आध्यात्मिक तौर पर प्रगति आपके साथ में लगातार रहने वाली रहेगी। संघर्षों के मध्य आप हैं, कार्यों के रुकावटों के स्तर के साथ में आप परेशान हो सकते हैं, परंतु विचलित होने वाले नहीं हैं। ये ताकत आपके साथ में है। कुल जमाजोड़ मीन राशि के महानुभावों के लिए ये महीना बदलाव के संकेत लेकर आ रहा है। जिसने जीवन में बदलाव की बयार को अपने साथ में स्थापित किया है, अंततो गत्वा उसी ने सार गर्भित जीवन को अपनी परिभाषाओं के रूप में देखा है और उसी सिरे के साथ में अग्रगामी आप होते चले जाएं तो बेहतरी। ये था सूर्यदेव का होने वाला मीन राशि में संक्रांति क्रम का पूरा ही चर्चा वृतांत। हम इसी तरह से उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।